दोस्तों, आबिद इस्माइल मार्केट एनालिसिस और रिव्यू के साथ हाजिर है। कल का सेशन अगेन हमने बेरिश देखा। इससे पहले सेशन में भी जो है हमने प्रॉफिट टेकिंग विटनेस की और जो मॉनेटरी पॉलिसी थी उसका जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो हमने मार्केट में इसका विटनेस किया हमने। ऑब्वियसली जो एक्सपेक्टेड था, मैंने भी एक्सपेक्ट किया था पर्सनली कि सेवेंटी फाइव बेसिस पॉइंट का जो है मॉनेटरी पॉलिसी में इंक्रीज़ हम विटनेस कर सकते हैं। और दूसरे भी ब्रोकर्स हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, उन्होंने भी सेवेंटी फाइव बेसिस पॉइंट और मैक्सिमम एक परसेंट जो है, बहुत कम लोगों ने एक परसेंट किया था, लेकिन मोस्टली जो है सेवेंटी फाइव परसेंट जो है, सेवेंटी फाइव बेसिस पॉइंट जो है लोगों ने एक्सपेक्ट किया था। बट अनएक्सपेक्टेडली जो है ये रिज़ल्ट आया मॉनेटरी पॉलिसी का जो अनाउंस हुआ है वन फिफ्टी बेसिस पॉइंट का इंक्रीज़, तो वो सबके लिए एक एक, एक शॉकिंग न्यूज़ थी। तो उसका ऑब्वियसली नेगेटिव इम्पैक्ट आना था, specially large scale large scale manufacturer हैं, सीमेंट स्टील ये सेक्टर हैं, तो इनमें हमने जो है नेगेटिव इम्पैक्ट देखा। और कुछ स्टॉक हैं जिनके लोन ज़्यादा हैं, डेट ज़्यादा है, उन पे भी हमने असर पड़ते हुए देखा इसका। और इससे पहले भी हम देख रहे थे कि मॉनेटरी पॉलिसी आने से पहले कि ये लेवल जो है छियालीस हज़ार छः सौ, ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग लेवल हम हम इसको देख रहे हैं अभी तक साबित हो रहा है। हमने कई दफ़ा इसको रीटेस्ट होते हुए देखा और यहाँ से मार्केट जो है रिजेक्शन हमने विटनेस किया और मार्केट नीचे बार बार इन लेवल पे पहले यहाँ आई, फिर ये अपना पैंतालीस हज़ार पाँच सौ के अराउंड आई। यहाँ पे एक डोजी मैंने इससे पहले बोला था फॉर्म हुआ था, फिर बुलिश पहली, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसको ब्रेक नहीं कर सकी। तो अगर हम अभी फ़िलहाल देखें डेली टाइम फ्रेम पे तो एक हार्ड नट है ये क्रैक करना छियालीस हज़ार छः सौ का। और अगर हम वीकली में देखें तो सैंतालीस हज़ार छः सौ का ये एक हार्ड नट है। मैं भी यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन बना देता हूँ। ये लेवल जो है हमारे लिए बहुत ज़रूरी है मंथली चार्ट के हिसाब से भी। आ, मैंने एक छोटी सी एक क्लिप भेजी थी, शेयर की थी यूट्यूब पे, तो उस पर मैंने शेयर किया था वीकली चार्ट के हिसाब से, सॉरी मंथली चार्ट के हिसाब से सैंतालीस हज़ार छः सौ का ब्रेक होना बहुत ज़रूरी है, वरना जो है एक बेयरिश पैटर्न जो है फॉर्म हो रहा है हेड एंड शोल्डर का, जिसे हम टेक्निकली बोलते हैं, वो एक बेयरिश पैटर्न है। अगर वो फॉर्म हो जाता है तो समझे मार्केट जो है काफ़ी नीचे हम विटनेस कर सकते हैं। इवन ये हो सकता है फोर्टी थाउजेंड भी ब्रेक कर जाए।
तो इसको आप ज़रा बिल्कुल इग्नोर नहीं करें। और दूसरी जो चीज़ है वो हमारा मार्केट कैपिटलाइजेशन है, ठीक है। मैं यहाँ हमेशा अब मैंने यहाँ मेंशन भी करना शुरू कर दिया है कि अभी इस वक्त जो हमारा मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो भी डिक्रीज़ हो रहा है। कल वॉल्यूम भी थोड़े डिक्रीज़ हुए, तो इससे ज़ाहिर होता है कि पार्टिसिपेशन अभी है ही नहीं बिग प्लेयर्स की। तो हमारा ऑलरेडी मैंने बोला कि बहुत कैपिटल बहुत छोटा है, बहुत कम है। जो हमारा बेंच मार्क है या पिविटल फिगर है वो एट थाउजेंड बिलियन या एट ट्रिलियन रुपीस का है। तो मार्केट जो है उसको भी मीट नहीं कर पा रही है। अभी आप देखें, अब ये अभी ड्रॉप होके सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे आ गया है। सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड तकरीबन बिलियन रुपीज़ जो है इस वक्त हमारा मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो इसको बिल्कुल इग्नोर ना करें। इसमें अगर आप इंक्रीज़ देखते हैं तो मज़ीद अपसाइड देख सकते हैं। और साथ ही साथ एक मैं यहाँ एक शॉर्ट ग्राफ बनाता हूँ इंडिकेशन के लिए, मज़ीद अपसाइड के लिए कि यहाँ से मार्केट, ये अगर हम ये यहाँ से लें इसका छियालीस हज़ार एक सौ उनहत्तर या दो सौ, ये समझ लें आप। जैसा मैंने पहले बोला कि टू हंड्रेड एम ए के करीब है। तो अभी इस वक्त अगर हम देखें ये लेवल जो है, ये एक मैंने ट्रेंड लाइन बना दी है। इनिशियली जो रेजिस्टेंस लेवल जो है वो हम अभी हमको यहाँ पे हम यहाँ विटनेस कर सकते हैं समवेयर अराउंड पैंतालीस हज़ार पाँच सौ और छः सौ के अराउंड। मैं यहाँ एक ट्रेंड लाइन भी बना देता हूँ हॉरिजॉन्टल, ये ये है। तो अभी हमारे इस वक्त जो इनिशियल रेजिस्टेंस है वो पैंतालीस हज़ार पाँच सौ है। और कल एक मैंने शॉर्ट क्लिप शेयर की थी, उसमें भी मैंने जो है बताया था कि चवालीस हज़ार नौ सौ जो है एक सपोर्ट लेवल है। और मार्केट ने कल इसको इंट्राडे में ब्रीच भी किया था, चवालीस हज़ार आठ सौ के अराउंड जो है मार्केट ने इसको रीटेस्ट किया, लेकिन क्लोजिंग जो है वो चवालीस हज़ार नौ सौ के ऊपर ही हुई है, या चवालीस हज़ार नौ सौ के अराउंड ही समझ लें। तो ये एक सपोर्ट लेवल है, मार्केट इधर क्लोज हुई है। तो मे भी हो सकता है कि मार्केट जो है फ्रॉम द बिगनिंग ऊपर ही रहे, पॉजिटिव रहे और इस लेवल को रीटेस्ट करे। अगर आवरली बेस, आवरली चार्ट पे भी, आवरली टाइम फ्रेम पे मार्केट इसके ऊपर परफॉर्म करती है और अच्छे वॉल्यूम जनरेट होते हैं तो मज़ीद हम इसमें अपसाइड दे सकते हैं। लेकिन अगेन छियालीस हज़ार तीन सौ से छियालीस हज़ार छः सौ ये एक जो है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है डेली टाइम फ्रेम पे, तो इसका ब्रेक आउट होना बहुत ज़रूरी है।
अदरवाइज़ जो अभी इस, इस वक्त स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है वो चवालीस हज़ार तीन सौ, चवालीस हज़ार चार सौ के अराउंड नज़र आ रहा है। ये एक अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। अगर मार्केट ओपन होती है और डाउन साइड जाती है तो ये सपोर्ट लेवल जो है बहुत स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे आप बाय कर सकते हैं, लेकिन अगेन मैं आपको अभी भी बता दूँ कि मार्केट डाउन ट्रेंड में है और डाउन ट्रेंड में जो है any upside is sell opportunity. नीचे डाउन साइड पे बाय करें और अप साइड पे आप सेल भी करें, ठीक है। ये लेवल मैंने आपको बता दी। अगर यहाँ पे आप कोई बाय करते हैं, इवन यहाँ पे भी हो सकता है मार्केट यहाँ से भी बाउंस बैक हो सकती है। छियालीस हज़ार, चवालीस हज़ार छः सौ, ये भी एक अच्छा सपोर्ट लेवल है। चवालीस हज़ार छः सौ से लेके चवालीस हज़ार तीन सौ, चार सौ, ये आप जो है अपने जहन में रखें। यहाँ पे अगर इंडेक्स आता है और यहाँ पे हम देखते हैं कि इसको ऑनर कर रहा है, उसको आप वॉच करें, पंद्रह बीस मिनट देखें, इसको मेंटेन कर रहा है तो आप यहाँ बाय करें और इन लेवल पे सेल भी करें। पैंतालीस हज़ार पाँच सौ से लेके छियालीस हज़ार तीन सौ, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, तो यहाँ पे आप सेल ज़रूर करें। दो सौ, तीन सौ ये लेवल हैं। अच्छा, मार्केट का जो अभी डाउन साइड का फ़ायदा आपने पिक करना है, जो चूज़ करने हैं, वो मैंने पहले भी कहा था, जिनका जो डिविडेंड ओरिएंटेड स्टॉक्स हैं उनका जब पी मार्केट प्राइस जब नीचे आती है उनकी, तो पी रेशियो भी नीचे आता है। और जो आइडल पीई रेशियो है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो, वो फाइव का मल्टीपल, सिक्स के मल्टीपल पर है। तो आज मैं आपके साथ शेयर भी करूँगा कि स्टॉक मैंने पिक किया है, KAPCO, कोट अद्दू पावर। KAPCO में अगर हम देखें, आ, मैं थोड़ा सा इसको जूम इन कर देता हूँ। ये ये वाला लेवल जो है उनतीस रुपये बाईस पैसे का, यहाँ से ये आप देखें, ये समवेयर अराउंड पहली जनवरी को, ये पहली जनवरी का इसने एक गैप क्रिएट किया था और फिर इसके बाद इसमें हमने अपसाइड देखा और इसने तकरीबन हाई किया था सैंतालीस हज़ार, सॉरी सैंतालीस रुपये, साढ़े सैंतालीस रुपये का, ठीक है। तो इसी दौरान इसने डिविडेंड भी अच्छे खासे दिए, तकरीबन साढ़े आठ रुपये डिविडेंड हमने इसी हाइक में देखा। अगेन फिर हमने जब ये मार्केट डाउन साइड पे आया तो हमने इसको देखा कि अगेन जो है ना इसने मार्क इसको ये गैप फिल भी किया, ना सिर्फ रीफिल गैप फिल भी किया, बल्कि इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है छब्बीस रुपये के अराउंड इसको रीटेस्ट भी किया और यहाँ ऑनर भी किया है, ठीक है। और इसके बाद जो है इसका ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है वो इक्यासी इकतीस रुपये छियासी पैसे के अराउंड है, लेकिन उससे पहले ही यहाँ पे जो है इसने तीन दफ़ा इसको रिटेस्ट किया इकतीस रुपये पचास पैसे को, और वहाँ से फिर हमने डाउन साइड देखा है।
अगर हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो अगर आप अच्छा पोर्टफोलियो मेंटेन करना चाहते हैं तो स्टॉक को जो है ऐड करें उसमें। और इसका जो अभी इस वक्त पी रेशियो आई थिंक आज कल ये कल की मार्केट के प्राइस के हिसाब से five four between four to five P ratio पे है। आई थिंक मेरे ख्याल से साढ़े चार है, फोर पॉइंट फाइव है पी रेशियो, बहुत अच्छा है। ये प्राइस भी बहुत अच्छी है बाय करने के लिए, तीस रुपये जो क्लोजिंग हुआ है ये भी अच्छी प्राइस है। लेकिन मार्केट डिप लेती है तो उसका आपको एडवांटेज मिलेगा, जितना कम प्राइस में मिलेगा आपका पी रेशियो उतना ही कम होगा। तो मैंने यहाँ सपोर्ट लेवल मेंशन किए हुए हैं ट्वेंटी नाइन फिफ्टी से लेके ट्वेंटी एट फिफ्टी तक। इस स्टॉक को आप एक्यूमुलेट करें for long term. Pay out ratio भी बहुत अच्छा है, तकरीबन इसका pay out ratio eighty to ninety percent है, बहुत अच्छा पे आउट है। तो इसको आप जो है ऐड करें और इसको होल्ड करें। ट्रेडर हैं उनके लिए बहुत अच्छा स्टॉक है, जो मैंने लेवल बताए मेंशन किए हैं उनमें आप बाय करें और सेल भी करें, आपको यहाँ पे गेन मिल सकता है, रुपये का, दो रुपये का हो सकता है, तीन रुपये का मिल जाए। और अगर आप इसको होल्ड करें तो बहुत अच्छा रहेगा। ट्रेडर के लिए मैं कह रहा हूँ वो भी होल्ड कर, कर सकते हैं। जो इनका टारगेट है इसका मैं बता दूँ पहले, ये तो रेजिस्टेंस आपको मिलेगा यहाँ पे इकतीस रुपये बत्तीस रुपये के अराउंड, फिर और टारगेट इसके बाद होना चाहिए पैंतीस से अड़तीस के अराउंड। तो ये शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए बहुत अच्छा स्टॉक है और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट के लिए भी। That's all for now. Take care, good luck and Allah.